नमो नमः छात्रों, aas vidyalaya से मैं निधि श्रीवास्तव एक बार फिर से Sanskrit की इस कक्षा में कक्षा दसवीं के छात्रों का स्वागत करती हूँ। छात्रों, पूर्व की कक्षाओं में आप सभी ने भूकंप की विभीषिका या अर्थात भयंकर भूकंप जब आता है तो किस प्रकार का प्रलय होता है उसके बारे में चर्चा कर चुके हैं और आप सब समझ चुके हैं। छात्रों, थोड़ी सी यहाँ पर फिर से मैं आपको जानकारी दे दूं कि हमारे वातावरण में भौतिक सुख साधनों के साथ साथ अनेकों आपदाएं भी लगी रहती हैं। प्राकृतिक आपदाएं हमारे जीवन को अस्त व्यस्त कर देती हैं। कभी किसी महामारी की आपदा, बाढ़ तथा सूखे की आपदा या भयंकर तूफान की आपदा जो कि प्रलय का रूप ले लेता है। ये सब हम अपने जीवन में देखते तथा सुनते आ रहे हैं। उसी में से भूकंप भी एक ऐसी मुसीबत है जिस पर यहाँ पर इस अध्याय में चर्चा किया गया है। इस पाठ के माध्यम से हमें यह बताया गया है कि किसी भी मुसीबत में बिना किसी घबराहट के हिम्मत के साथ किस प्रकार हम अपनी सुरक्षा को स्वयं कर सकते हैं। छात्रों, आपके इस अध्याय में भूकंप के विषय में जो बताया गया वो कहीं और का नहीं, आपके भारतवर्ष का ही है। <clears throat> और यह भूकंप उस समय आया जब पूरा भारतवर्ष 26 जनवरी 2000 की तैयारी में लगा। तैयारी नहीं कहना चाहिए छात्रों, नाच और गाने यानी उस पर्व को मनाने की खुशियां मना रहा था, नाच गा रहा था। तभी गुजरात का एक प्रदेश है जो गुजरात प्रदेश है, जो कि वहां पर भूकंप का प्रलय आया और खास तौर से कच्छ जनपद में भूकंप का प्रलय आया, जिसके कारण पूरा का पूरा गुजरात और कच्छ जनपद ध्वस्त हो गया, जो कि बहुत मुश्किल से उबर पाया है। तो छात्रों, उसी भूकंप की चर्चा यहाँ पर की गई है। आज हम उसी भूकंप के ऊपर प्रश्न अभ्यास माला लेकर आपके सामने आए हैं। तो छात्रों, आइए देखते हैं क्लास टेन Sanskrit दसवां पाठा भूकंप विभीषिका का षष्ठा भाग। छात्रों, अभ्यास माला भाग एक।
प्रश्न नाम, प्रश्न नंबर एक, अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तराणि Sanskrit भाषया लिखत, अर्थात नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर आपको Sanskrit भाषा में देने हैं। तो पहला है क्वेश्चन, ध्यान से सुनिएगा, उसके आंसर भी आपको ध्यान से देने हैं। समस्त राष्ट्रम कीदृशे उल्लासे मग्नम आसीत्, यानी पूरा राष्ट्र किस पर्व के उल्लास में डूबा हुआ था? तो समस्त राष्ट्रम गणतंत्र दिवस पर्वणि नृत्य गीतवादी त्राणाम उल्लासे मग्नम आसीत्, यानी पूरा राष्ट्र गणतंत्र दिवस के पर्व के नाच और गाने आदि के उल्ल खुशियों में डूबा हुआ था। पूरे वाक्यों में आपको आंसर देना है, इसलिए यहाँ पर फुल वाक्य है। नौ सेकंड नंबर क्वेश्चन, भूकंप से केंद्र बिंदु कहा जनपद आसीत, यानी भूकंप का केंद्र बिंदु बिंदु जो था जहां पर आया था वो कौन सा जनपद था, कौन सा था? भुजनगर। तो भूकंप से केंद्र बिंदु भुजनगरम जनपद आसीत। नौ नेक्स्ट, पृथिव्या स्खलनात् किम जायते, यानी पृथ्वी में के स्खलन से क्या उत्पन्न होता है? तो पृथिव्याः स्खलनात् कंपनम जायते येन महाविनाश दृश्यम समुत्पद्यते, यानी पृथ्वी के स्खलन से कंपन उत्पन्न होता है जिसके द्वारा महाविनाश का दृश्य उपस्थित होता है या उत्पन्न होता है। नेक्स्ट वन देखिए, समग्रम विश्वम कई आतंकितः दृश्यते, यानी पूरा विश्व किसके आतंक से डरता है या दिखाई देता है? पूरे विश्व में किसका आतंक दिखाई देता है ये कह लेना चाहिए। तो समग्र विश्व भूकंप आतंकितः दृश्यते, यानी पूरे विश्व में भूकंप का आतंक आतंकितः दिखाई देता है। नाउ नेक्स्ट वन, केशाम विस्फोटैरपि भूकंपो जायते, यानी किसके विस्फोट से भूकंप उत्पन्न होता है? तो ज्वालामुख पर्वतानां विस्फोटैरपि भूकंपो जायते, यानी ज्वालामुखी पर्वतों के विस्फोट से भूकंप उत्पन्न होता है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कीदृशानि भवनानि धाराशायिनी जायन्ते, यानी किस प्रकार के भवन धाराशायी हो जाते हैं? धाराशायी यानी जमीन पर गिर जाते हैं। तो बहुभूमिकानि भवनानि क्षणेनैव धाराशायिनी जायन्ते, यानी बहुमंजिल इमारतें जो है वो क्षण भर में ही जमीन में गिर जाती हैं, पल भर में। ठीक है। <coughs> नौ सेकंड छात्रों, क्वेश्चन नंबर टू, रेखांकित पदान्यधिकृत या स्थूल पदान्यधिकृत सॉरी छात्रों, प्रश्न निर्माणम कुरुत यानी प्रश्न निर्माण कीजिए। पहला, भूकंप विभीषिका विशेषेण कच्छ जनपदम ध्वंसावशेषु परिवर्तितवती, यानी भूकंप विभीषिका जो है वो विशेष रूप से कच्छ जनपद के ध्वंस को ध्वंस करके अवशेष में परिवर्तित कर दी थी। तो कच्छ जनपद में नहीं, ध्वंसावशेषु में अंडरलाइन, यानी अंडरलाइन वर्ड को आपको प्रश्नवाचक शब्दों से भरना है और साथ ही साथ प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करना है। तो यहाँ पर आंसर हुआ भूकंप विभीषिका विशेषण कच्छ जनपदम केशु परिवर्तितवती प्रश्नवाचक चिन्ह। अगर चिन्ह नहीं लगाओगे तो नंबर नहीं मिलेगा, बार बार हिदायत दे रही हूँ छात्रों। नाउ नेक्स्ट, वैज्ञानिकाः कथयन्ति यत् पृथिव्याः अंतर्गर्भे पाषाणशिलानां संघर्षेण कंपनं जायते। तो यहाँ पर अंडरलाइन कहाँ पर है छात्रों? वैज्ञानिकाः में, यानी वैज्ञानिक लोग कहते हैं कि पृथ्वी के अंतर्गर्भ में पाषाण शिलाओं में, पत्थरों की चट्टानों में घर्षण संघर्षण होता है, यानी रगड़ते हैं तो कंपन पैदा होता है। तो वैज्ञानिकाः में अंडरलाइन है। तो आंसर हुआ छात्रों, के कथयन्ति यत् पृथिव्याः अंतर्गर्भे पाषाण शिलानां संघर्षेण कंपनं जायते और प्रश्नवाचक चिन्ह। नाउ नेक्स्ट वन छात्रों, विविशाः प्राणिना आकाशे पिपीलिकाः एव निहन्यन्ते, यानी बेचारे प्राणी आकाशे यानी आकाश में, पिपीलिका यानी चींटी के समान, निहन्ते यानी मर जाते हैं। तो आकाशे में अंडरलाइन है, तो आकाशे के लिए हमको प्रश्नवाचक शब्द लेना है। तो क्या हुआ? विविशाः प्राणिनाः कुत्र या कस्मिन, दोनों लगा सकते हैं आप लोग, पिपीलिकाः एव निहन्यते और प्रश्नवाचक चिन्ह। नाउ नेक्स्ट है, एतादृशी भयावह घटना गढ़वाल क्षेत्रे घटितः। एतादृशी भयावह घटना यानी ऐसी ही भयानक घटना गढ़वाल क्षेत्र में भी घटित हुई थी। तो एतादृशी में अंडरलाइन है, तो कीदृशी भयावह घटना गढ़वाल क्षेत्रे घटिता, यानी ऐसी। नाउ नेक्स्ट वन है, देखिए छात्रों, तद्दिनानि भूकंप कारणम विचारणीयम तिष्ठति, यानी तो हम लोगों को इस भूकंप का विचार करना चाहिए, भूकंप के कारणों का विचार करना चाहिए। तो भूकंप कारणम में अंडरलाइन है, तो आंसर होगा तद्दिनानि तदिदानीम किम अविचार किम विचारणीयम तिष्ठन्ति या सॉरी तिष्ठति और प्रश्नवाचक चिन्ह। ठीक है, तो छात्रों नाउ क्वेश्चन नंबर थ्री है, भूकंप विषय पंच वाक्यमितम अनुच्छेदम लिखत, यानी भूकंप के विषय में कम से कम पांच वाक्य में आपको अनुच्छेद लिखना है। तो देखिए आपके लेसन से ही लिया गया है। भूमे विभिन्न कारणेभ्यः संपन्नः कंपनम इत्यादय वैपरीत्य में भूकंपः कथ्यते, यानी भूमि के ही विभिन्न कारणों से संपन्न कंपन यानी पूरा कंपन इत्यादि जो होता है विपरीत होता है वही भूकंप कहलाता है। यानी कंपन जो पृथ्वी के विभिन्न कारणों से पृथ्वी में जो पैदा होता है उसका ही भूकंप कहते हैं। भूकंप यदा संभवति तदा तरंगाना सरण्या भूमि कंपिता भवति, यानी भूकंप जब आता है या संभव किया जाता है तब सारी पृथ्वी तरंगा यानी लहरों के समान कांपती है, कंपिता भवति यानी कांपती होती है। भूकंप से केंद्रम परिता एते तरंगाः प्रसरन्ति, यानी भूकंप का जो केंद्र होता है उसके चारों ओर तरंगाएं फैलती यानी लहर फैलती है भूकंप की। केंद्र यानी जहां पर आना होता है, <clears throat> तो भूकंप जहां पर आना होता है, भूकंप का जो केंद्र होता है वहां पर सारी तरंगे यानी भूकंप की जो तरंगे हैं वो फैलती हैं। भूकंपात जायमानस्य नष्टस्य कारणम भूकंपस्य तीव्रता एव भवति, यानी भूकंपात यानी भूकंप से जो कारण उत्पन्न होता है वही भूकंप की तीव्रता ही होता है। <clears throat> नाउ नेक्स्ट है, भूकंपेन क्षणेन भवनानि धाराशायिनी भवन्ति, यानी भूकंप से पल भर में ही सारे भवन जो बहुमंजिला होते हैं वो धाराशायी हो जाते हैं, जमीन में गिर जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। ठीक है, आप इससे भी सरल सरल बना सकते हैं, जो भी आपको देखना है वो आप अपनी किताब से छांटकर अनुच्छेद बना सकते हैं। तो इसी अनुच्छेद के साथ, इस प्रश्न के साथ यहाँ पर यह अध्याय यह भाग समाप्त होता है। आज के इस भाग में आपने Sanskrit में प्रश्नों के उत्तर दे और साथ ही साथ प्रश्न प्रश्न निर्माण किया और तीसरे क्वेश्चन में आपने भूकंप के ऊपर अनुच्छेद लिखा कम से कम पांच वाक्यों में। इसी के साथ यह अंश यहाँ पर समाप्त होता है। छात्रों, आज के इस अंश में अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप aasvidyalaya के ऐप को लाइक करके क्वेरी में जाकर अपना डाउट पूछ सकते हैं। मैं आपका जवाब जल्द से जल्द दूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद छात्रों, नमो नमः।